आज हम लोग बनाएंगे Methi और बेसन की बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही टेस्टी सब्जी। कभी कभी कुछ चटपटा खाने का मन करे और कुछ मसालेदार खाने का मन करे ना, तो इस तरह से Methi और बेसन की सब्जी बनाई, खाने में ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है। तो चलिए इसे बनाते हैं।
नमस्ते, मेरा नाम Laxmi Majagahe है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की मजेदार रेसिपी।
Methi और बेसन की सब्जी बनाने के लिए हम लोग लिए हैं बेसन। ये एक प्लेट के करीब मैंने बेसन ली हूँ और आधा किलो के करीब Methi ली हूँ। Methi के पत्ते को जो है ना वो अच्छी तरह से हम लोग तोड़ लिए हैं। इनमें डंठल नहीं होना चाहिए, सिर्फ पत्ते ही होना चाहिए। इसमें ही हम लोग लिए हैं अदरक, प्याज है 3 से 4, लहसुन और टमाटर है छोटे छोटे 3 से 4। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, प्याज, टमाटर, लहसुन, अदरक की ना पेस्ट तैयार करेंगे। तो पेस्ट बनाने के लिए हम लोग इन्हें हल्का सा पहले भून लेंगे, उसके बाद में इसकी पेस्ट तैयार करेंगे। तो भूनने के लिए गैस में कढ़ाई रखें, कढ़ाई को अच्छी तरह से गर्म कर ले। गर्म कढ़ाई में तेल डालें कम से कम 1 टेबल स्पून के करीब, और इसमें ही ये टमाटर, अदरक, प्याज, लहसुन डालें और इन्हें हल्का सा भून लेना है, हल्का ब्राउन होने तक भूनना है। ये देखिए इस तरह से भून ले। हमारी जो प्याज, टमाटर, अदरक है ना वो अच्छी तरह से भून चुकी है, देखिए आप देख सकते हैं। उसके बाद में क्या करना है, इन्हें निकाल ले और इसी कढ़ाई में तेल डालें और तेल को ना गर्म होने दे। जब तक कि हमारी जो तेल है वो गर्म हो रही है तब तक हम लोग जो प्याज, अदरक, लहसुन, टमाटर भी भुने हैं ना तो उनके पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो पेस्ट बनाने के लिए एक मिक्सी के बर्तन ले, मिक्सी के बर्तन में ये सभी चीज़ें डाल दे। देखिए इस तरह से टमाटर, प्याज, अदरक, लहसुन, और इसमें ही हरी धनिया डालें। हरी धनिया ऑप्शनल है, अगर आपके पास में है तो डालिए, नहीं तो ज़रूरत नहीं है, लेकिन हरी धनिया से ना बहुत अच्छा टेस्ट आता है। थोड़ा सा हरी धनिया डालें, इसमें ही पानी डालें और उनकी ना पेस्ट तैयार कर ले। ये देखिए इस तरह से पेस्ट बनाना है। हमारी जो पेस्ट है वो तैयार हो गई है। उधर हमारे तेल भी गर्म हो गई है, देखिए आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से गर्म हुई है। उसके बाद में क्या करना है, इसमें ही तेज पत्ता डालना है। इसमें ही हम लोग जो पेस्ट तैयार किए हैं ना वो पेस्ट डालें। तो पहले मैं एक स्पून के करीब पेस्ट डाल रही हूँ, मतलब कि 1 चम्मच के करीब पेस्ट डालें। उसके बाद में इसमें ही सूखे मसाले डालें। तो सूखे मसालों में है लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और नमक। आप चाहे तो एक्स्ट्रा कोई भी मसाला डाल सकते हैं, जैसे किचन किंग मसाला डाल सकते हैं, सब्जी मसाला डाल सकते हैं, कोई भी एक्स्ट्रा मसाला डाल सकते हैं, उससे भी इसका जो टेस्ट है ना वो बहुत अच्छा आता है। तो मैं बेसिक जो सूखे मसाले हैं वो डाली हूँ और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। ये हम लोग पहले इसलिए डाले हैं क्योंकि इससे क्या होती है, मसाले का जो कलर है ना वो बहुत अच्छा आता है, इसलिए मैंने पहले थोड़ा सा पेस्ट डाली हूँ, उसके बाद में मसाले डाली हूँ और अच्छी तरह से भून लिए हैं। उसके बाद में बाकी के जो पेस्ट है ना उन्हें डाले। आप चाहे तो पूरे पेस्ट डालकर भी मसाले को डाल सकते हैं, आप अपने हिसाब से कैसे भी बना सकते हैं। तो ये मसाले को डाल दिए हैं और अच्छी तरह से मिक्स कर ले। मिक्स करने के बाद में इन्हें ढक कर कम से कम 2 से 3 मिनट पका लेना है। 2 से 3 मिनट हो गया है। देखिए हमारे जो मसाले कितनी अच्छी तरह से पक गई है, इनका कलर देखिए आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से आया है। उसके बाद में क्या करना है, इसमें ही पानी डालना है। तो पानी थोड़ा सा ज़्यादा डालें, मुझे थोड़ा सा ज़्यादा ग्रेवी चाहिए, इसलिए मैं पानी कम से कम 1 से 1.5 गिलास के करीब पानी डाली हूँ। पानी डालने के बाद में सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले और मिक्स करने के बाद में इन्हें ढक कर पका ले। तो इन्हें जब आप पका रहे हो तो लो मीडियम गैस में पकाएं। जब तक कि हमारी जो ग्रेवी है वो पक रही है तब तक हम लोग क्या करेंगे, Methi और बेसन का तो भी कुछ करना पड़ेगा ना। तो Methi और बेसन की हम लोग क्या करेंगे, एक डो तैयार करेंगे। Methi और बेसन की डो तैयार करने के लिए सबसे पहले एक क्या करें, बड़ा प्लेट ले। बड़े प्लेट में ये Methi के पत्ते डालें। आप चाहे तो इन्हें कट करके भी डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप सिर्फ पत्ते ले रहे हैं तो इन्हें ऐसे भी डाल सकते हैं। तो ये Methi के पत्ते मैंने डाल दी हूँ प्लेट में। उसके बाद में इसमें ही बेसन डाली हूँ। बेसन एक प्लेट के करीब ली हूँ। आप चाहे तो अगर बाद में थोड़ा सा लगता है तो आप ले सकते हैं। इसमें ही लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और नमक डालें। इसमें ही हाफ टेबल स्पून के करीब या अमचूर पाउडर है, इन्हें डालें। आप चाहे तो कोई भी खट्टा चीज़ें डाल सकते हैं, क्योंकि Methi हल्का सा कड़वा लगता है तो इसमें खट्टा चीज़ डालना बहुत ज़रूरी है। तो मैं हाफ टेबल स्पून के करीब अमचूर पाउडर डाली हूँ। उसके बाद में सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। देखिए इस तरह से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद में इसमें थोड़ा सा पानी डालें, क्योंकि इसमें नमक और Methi है तो Methi और नमक अगर मतलब कि कोई भी भाजी में नमक डालो तो उसका क्या करता है, पानी छूटता है, मतलब कि पानी छोड़ती है। इसमें बहुत ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। कम से कम 1 से 2 स्पून के करीब पानी डालें और पानी डालने के बाद में इन्हें अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इनकी डो तैयार कर ले। देखिए इस तरह से डो बनाना है। हमारी जो डो है वो बन गई है। उसके बाद में तुरंत ही इसकी हमको लड्डू तैयार करना है, मतलब कि छोटे छोटे लड्डू बनाना है। देखिए इस तरह से। तो ये मैंने छोटे छोटे सभी लड्डू जो है ना वो बना ली हूँ। ये देखिए आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से ये लड्डू बनी है। लेकिन ये प्रोसेस जो है ना वो थोड़ा सा स्पीड में करना है। अगर आप स्पीड में नहीं करोगे तो क्या होगी, इनके ना पानी छूटने लगेंगे। मतलब कि इसमें Methi और <laughs> मैं पहले ही बताई कि नमक है, तो नमक और Methi अगर एक साथ में रहा तो पानी छूटती है। तो इसलिए ये प्रोसेस को ना थोड़ा जल्दी करना है। तो हमारे लड्डू जो है वो तैयार हो गई है। देखिए आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से लड्डू तैयार हुई है। उसके बाद में जो प्लेट में हम लोग डो तैयार किए थे ना, वो प्लेट में थोड़ा थोड़ा मोड़ा देखिए बेसन है, तो इसमें क्या करें, पानी डालें और इनके जितने भी बेसन है ना उन्हें निकाल ले, क्योंकि ये हमको ग्रेवी गाढ़ा करने में मदद करेगी। तो ये जो बेसन और बेसन वाली पानी है ना उसको क्या करें, ग्रेवी में डालें। तो इससे क्या होती है, हमारी जो ग्रेवी है ना वो गाढ़ा होती है। तो ये डाल दिए हैं। उसके बाद में क्या करना है, इन्हें अच्छी तरह से मिक्स करते हुए कम से कम 2 से 3 मिनट पकाना है। जब तक कि हमारी जो ग्रेवी है वो अच्छी तरह से बॉईल नहीं आती तब तक हमको इनको पकाना है। तो ये जो देखिए हमारी जो ग्रेवी है अच्छी तरह से बॉईल आने लग गया है। उसके बाद में क्या करें, इसमें ही हम लोग जो लड्डू बना के रखे थे ना Methi और बेसन की, तो वो लड्डू को डालें और ये इन्हें डालने के तुरंत बाद ही चम्मच नहीं चलाना है। डालने के कम से कम 5 से 6 मिनट के बाद में आप चम्मच चला सकते हैं, लेकिन इन्हें डाल दे, मतलब कि ये जो लड्डू है ना उनको डाल दे और इन्हें ढक कर पहले तो कम से कम 3 से 4 मिनट हाई मीडियम गैस में पकाना है। उसके बाद में लो मीडियम गैस में इन्हें अच्छी तरह से कम से कम 3 से 4 मिनट फिर से पकाना है। इस तरह से कम से कम 7 से 8 मिनट इन्हें पकाना है, तभी आपके जो लड्डू है ना वो अच्छी तरह से पकेंगे, नहीं तो आपके जो लड्डू है वो कच्चे ही रह जाएंगे। तो हमारे कम से कम 6 से 7 मिनट हो गया है। देखिए आप देख सकते हैं हमारे जो लड्डू है ना कितनी अच्छी तरह से पकी है और ये बड़ा भी हो गया। देखिए आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से ये बड़ा हुआ है और कितना सुंदर लग रहा है। तो इस तरह से Methi के लड्डू बनाए, हम इन्हें Methi के लड्डू भी बोल सकते हैं। तो इस तरह से Methi के लड्डू बनाए। हमारे जो Methi के लड्डू है वो देखिए बन गया है, कितने अच्छी तरह से बनी है। उसके बाद में गैस बंद कर दें और इन्हें गर्मा गर्म ही आप चावल या रोटी के साथ में सर्व करें। ये खाने में ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो इस तरह से सब्जी बनाए, खाएं। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।